चाणक्य नीति के सोलहवें अध्याय में आचार्य चाणक्य कहते हैं कि स्त्री का हृदय पूर्ण नहीं है, वह बैठा हुआ है। यहाँ लंपट स्त्री अभिप्रेत है। जब वह एक आदमी से बात करती है तो दूसरे की ओर वासना से देखती है और मन में तीसरे को चाहती है। मूर्ख को उसे प्यार करती है, वह उसका गुलाम बन जाता है और उसके इशारों पर नाचता है। ऐसा यहाँ कौन है जिसमें दौलत पाने के बाद मस्ती नहीं आई? क्या कोई बेलगाम आदमी अपने संकटों पर रोक लगा पाया? इस दुनिया में किस आदमी को औरत ने कब्जे नहीं लिया? किसके ऊपर राजा की हरदम मेहरबानी रही? किसके ऊपर समय के प्रकोप नहीं हुए? किस भिखारी को यहाँ शोहरत मिली? किस आदमी ने दुष्ट के दुर्गुण पाकर सुख प्राप्त किया? व्यक्ति को महत्ता उसके गुण प्रदान करते हैं। वह जिन पदों पर काम करता है, सिर्फ़ उससे कुछ नहीं होता। क्या आप एक कौवे को गरुड़ कहेंगे, यदि वह एक ऊँची इमारत की छत के ऊपर जाकर बैठा हो? जो व्यक्ति गुणों से रहित है, लेकिन जिसकी लोग सराहना करते हैं, वह दुनिया में काबिल माना जा सकता है। लेकिन जो आदमी खुद की ही डींगे हाँकता है, वो अपने आप को दूसरे की नज़रों में गिराता है, भले ही वह स्वर्ग का राजा इंद्र हो। यदि एक विवेक संपन्न व्यक्ति अच्छे गुणों का परिचय देता है तो उसके गुणों की आभा को रत्न जैसी मान्यता मिलती है। एक ऐसा रत्न जो प्रज्वलित है और सोने के अलंकार में मरने पर और चमकता है। वह व्यक्ति जो सर्वगुण संपन्न है, अपने आप को सिद्ध नहीं कर सकता है, जब तक उसे समुचित संरक्षण नहीं मिल जाता। उसी प्रकार जैसे एक मणि तब तक नहीं निखरता, जब तक उसे आभूषण में सजाया ना जाए। आचार्य चाणक्य कहते हैं, मुझे वह दौलत नहीं चाहिए जिसके लिए कठोर यातना सहनी पड़े, या सदाचार का त्याग करना पड़े, या अपने शत्रु की, यानी अपने दुश्मन की चापलूसी करनी पड़े। जो अपनी दौलत, पकवान और औरतें भोग कर संतुष्ट नहीं हुए, ऐसे बहुत लोग पहले मर चुके हैं, अभी भी मर रहे हैं और भविष्य में भी मरेंगे। सभी परोपकार और तप तत्कालिक लाभ देते हैं, लेकिन सुपात्र को जो दान दिया जाता है और सभी जीवों को जो संरक्षण प्रदान किया जाता है, उसका पुण्य कभी नष्ट नहीं होता। खास का तिनका हल्का है, कपास उससे भी हल्का है। भिखारी तो अनंत गुना हल्का है, फिर हवा का झोंका उसे उड़ा के क्यों नहीं ले जाता? क्यों? क्योंकि वह डरता है कहीं वह भीख ना मांग ले। बेइज्जत होकर जीने से अच्छा है कि मर जाए। मरने में एक क्षण का दुख होता है, पर बेइज्जत होकर जीने में हर रोज दुख उठाना पड़ता है। सभी जीव मीठे वचनों से आनंदित होते हैं, इसलिए हमें सबसे मीठे वचन कहने चाहिए। मीठे वचन की कोई कमी नहीं है। इस दुनिया के वृक्ष को दो मीठे फल लगे हैं, एक तो मधुर वचन और दूसरा सत्संग।
पहले के जन्मों की अच्छी आदतें जैसे दान, विद्यार्जन और तप इस जन्म में भी चलती रहती है, क्योंकि सभी जन्म एक श्रृंखला से जुड़े हैं। जिसका ज्ञान किताबों में सिमट गया है और जिसने अपनी दौलत दूसरों के सुपुर्द कर दी है, वह ज़रूरत आने पर ज्ञान या दौलत कुछ भी इस्तेमाल नहीं कर सकता। वह विद्वान जिसने असंख्य किताबों का अध्ययन बिना सदगुरु के आशीर्वाद से कर लिया, वह विद्वानों की सभा में एक सच्चे विद्वान के रूप में नहीं चमकता है। उसी प्रकार जिस प्रकार एक नाजायज़ औलाद को दुनिया में कोई प्रतिष्ठा हासिल नहीं होती। हमें दूसरों से जो मदद प्राप्त हुई है, उसे हमें लौटाना चाहिए। उसी प्रकार यदि किसी ने हमसे यदि दुष्टता की है तो हमें भी उससे दुष्टता करनी चाहिए। ऐसा करने में कोई पाप नहीं है। वह चूई, वह चीज़ जो दूर दिखाई देती है, जो असंभव दिखाई देती है, जो हमारी पहुँच से बाहर दिखाई देती है, वह भी आसानी से हासिल हो सकती है, प्राप्त हो सकती है, यदि हम तप करते हैं, क्योंकि तप से ऊपर कुछ भी नहीं। लोभ से बड़ा दुर्गुण क्या हो सकता है? पर निंदा से बड़ा पाप क्या है? जो सत्य में प्रस्थापित है, उसे तप करने की क्या ज़रूरत है? जिसका हृदय शुद्ध है, उसे तीर्थ यात्रा की क्या ज़रूरत है? यदि स्वभाव अच्छा है तो किस गुण की ज़रूरत है? यदि कीर्ति है तो अलंकार की क्या ज़रूरत है? यदि व्यवहार ज्ञान है तो दौलत की क्या ज़रूरत है? और क्या यदि अपमान हुआ है तो मृत्यु से भयंकर नहीं। समुद्र समुद्र ही सभी रत्नों का भंडार है। वह शंख का पिता है। देवी लक्ष्मी शंख की बहन है। लेकिन दर दर पर भीख मांगने वाले के हाथ में शंख लेकर घूमते हैं। इससे ये बात सिद्ध होती है कि उसी को मिलेगा जिसने पहले दिया है। जब आदमी में शक्ति नहीं रह जाती, वह साधु हो जाता है। जिसके पास दौलत नहीं होती, वह ब्रह्मचारी बन जाता है। रुग्ण भगवान का भक्त हो जाता है। जब औरत बूढ़ी होती है तो पति के प्रति समर्पित हो जाती है। सांप के दंश में विष होता है, कीड़े के मुँह में विष होता है, बिच्छू के डंक में विष होता है, लेकिन दुष्ट व्यक्ति तो पूर्ण रूप से विष से भरा होता है। एक हाथ की शोभा गहनों से नहीं, दान देने से है। चंदन का लेप लगाने से नहीं, जल से नहाने से निर्मलता आती है। एक व्यक्ति भोजन खिलाने से नहीं, सम्मान देने से संतुष्ट होता है। मुक्ति खुद को सजाने में नहीं होती, आध्यात्मिक ज्ञान को जगाने से होती है। टुंडी फल खाने से आदमी की समझ खो जाती है, वचमूल खिलाने से लौट आती है। औरत के कारण आदमी की शक्ति खो जाती है और दूध से वापस आती है। जिसमें सभी जीवों के प्रति परोपकार की भावना है, वह सभी संकटों पर मात करता है और उसे हर कदम पर सभी प्रकार की संपन्नता प्राप्त होती है।
वह इंद्र के राज्य में जाकर क्या सुख भोगेगा, जिसकी पत्नी प्रेम भाव रखने वाली और सदाचारी है, जिसके पास में संपत्ति है, जिसका पुत्र सदाचारी और अच्छे गुण वाला है, जिसको अपने पुत्र द्वारा पौत्र हुए हैं। मनुष्यों में और निम्न स्तर के प्राणियों में खाना, सोना, घबराना और गमन करना एक समान है। मनुष्य अन्य प्राणियों से श्रेष्ठ है तो सिर्फ़ विवेक ज्ञान की बदौलत। इसलिए जिन मनुष्यों में ज्ञान नहीं है, वे पशु हैं। यदि मद मस्त हाथी अपने माथे से टपकने वाले रस को पीने वाले भोरों को कान हिलाकर उड़ा देता है तो भोरों का कुछ नहीं जाता। वे कमल से भरे हुए तालाब की ओर खुशी से चले जाते हैं। हाथी के माथे का श्रृंगार कम हो जाता है। ये आठों कभी दूसरे का दुख नहीं समझ सकते। एक राजा, दूसरा वेश्या, तीसरा यमराज, चौथा अग्नि, पांचवा चोर, छठा छोटा बच्चा, सातवां भिखारी और आठवां कर वसूल करने वाला। हे महिला, तुम नीचे झुककर क्या देख रही हो? क्या तुम्हारा कुछ ज़मीन पर गिर गया है? हे मूर्ख, मेरे तारुण्य का मोती न जाने कहाँ फिसल गया। हे केत की पुष्प, तुम में तो कीड़े रहते हैं। तुम में ऐसा कोई फल भी नहीं बनता जो खाया जाए। तुम्हारे पत्ते कांटों से ढके हैं। तुम टेढ़े होकर बढ़ते हो, कीचड़ में खिलते हो। कोई तुम्हें आसानी से पा नहीं सकता। लेकिन तुम्हारी अतुलनीय खुशबू के कारण दूसरे पुष्पों की तरह सभी को प्रिय हो। इसीलिए एक ही अच्छाई अनेक बुराइयों पर भारी पड़ती है। मूर्ख छात्रों को पढ़ाने तथा दुष्ट स्त्री के पालन पोषण से और दुखियों के साथ संबंध रखने से बुद्धिमान व्यक्ति भी दुखी होता है। अर्थात ये कि मूर्ख शिष्यों को कभी भी उपदेश नहीं देना चाहिए। पतित आचरण करने वाली स्त्री की संगति करना तथा दुखी मनुष्यों के साथ समागम करने से विद्वान तथा भले व्यक्ति को दुख ही उठाना पड़ता है। दुष्ट स्त्री छल करने वाला मित्र, पलट कर तीखा जवाब देने वाला नौकर तथा जिस घर में सांप रहता हो, उस घर में निवास करने वाले गृहस्वामी की मौत में संशय ना करें, वह निश्चित मृत्यु को प्राप्त होता है। विपत्ति के समय काम आने वाले धन की रक्षा करें, धन से स्त्री की रक्षा करें और अपनी रक्षा धन और स्त्री से सदा करें। आपत्ति से बचने के लिए धन की रक्षा करें, क्योंकि पता नहीं कब आपदा आ जाए। लक्ष्मी तो चंचल है, संचय किया गया धन कभी भी नष्ट हो सकता है।
जिस देश में आपका सम्मान नहीं, आजीविका का साधन नहीं, बंधु बांधव अर्थात परिवार नहीं और विद्या प्राप्त करने के साधन नहीं, वहाँ कभी भी नहीं रहना चाहिए। जहाँ धनिक, जहाँ धनी, वैदिक ब्राह्मण, राजा, नदी और वैद्य, ये पाँच ना हो तो वहाँ एक भी दिन नहीं रहना चाहिए। अर्थात ये कि जिस जगह पर इन पाँचों का अभाव हो, वहाँ मनुष्य को एक दिन भी नहीं ठहरना चाहिए। जहाँ जीविका, भय, लज्जा, चतुराई और त्याग की भावना ये पाँचों ना हो, वहाँ के लोगों का साथ कभी ना करें। नौकरों को बाहर भेजने पर, भाई बंधुओं को संकट के समय तथा दोस्त को विपत्ति में और अपनी स्त्री को धन के नष्ट हो जाने पर परखना चाहिए। बीमारी में, विपत्ति काल में, अकाल के समय, दुश्मनों से दुख पाने या आक्रमण होने पर, राजदरबार में और शमशान भूमि में जो साथ रहता है वही सच्चा भाई अथवा बंधु है। जो अपने निश्चित कर्मों अथवा वस्तु का त्याग करके अनिश्चित की चिंता करता है, उसका अनिश्चित लक्ष्य तो नष्ट होता ही है, निश्चित भी नष्ट हो जाता है। लंबे नाखून वाले हिंसक पशुओं, नदियों, बड़े बड़े सींग वाले पशुओं, शस्त्रधारियों, स्त्रियों और राजपरिवारों का कभी विश्वास नहीं करना चाहिए। विष से अमृत, अशुद्ध स्थान से सोना, नीच कुल वाले से विद्या और दुष्ट स्वभाव वाले कुल की गुणी स्त्री को ग्रहण करना अनुचित नहीं होता है। पुरुषों की अपेक्षा स्त्रियों का भोजन दुगुना, लज्जा चौगुनी, साहस छह गुना और काम की इच्छा आठ गुना अधिक होता है।